नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कोरोना के बढ़ते रफ्तार से Oxygen के साथ साथ बहुत ही ज़्यादा डिमांड ventilator का हो रहा है, क्योंकि कोरोना पेशेंट जितने भी हैं उन्हें सांस लेने में बहुत ही ज़्यादा तकलीफ हो रही है। क्यों? क्योंकि उनके फेफड़े यानी लंग्स इतने कमज़ोर हो चुके हैं कि वो सांस ले नहीं सकते। तो क्या है ventilator और यह कैसे काम करता है पेशेंट को, आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में। कोरोना से संक्रमित मरीज पर जब Oxygen काम नहीं करता है तब उसे ventilator पर रखा जाता है। इसे लाइफ सपोर्ट कहते हैं, क्योंकि ventilator ठहरे हुए फेफड़ों में सांस भरने का काम करती है। आखिर ये ventilator है क्या? इसे आसान भाषा में इस तरह से समझते हैं कि किसी भी व्यक्ति जो मरीज़ है वो अगर सांस लेने में असक्षम है, क्यों? क्योंकि उसका श्वसन तंत्र सही से काम नहीं करता है, तब उस व्यक्ति को ventilator पर रखा जाता है ताकि उसमें Oxygen को पूर्ति किया जा सके और उस पेशेंट को मौत ना हो Oxygen की वजह से। इस तरह से देखा जाए तो ventilator दो प्रकार के होते हैं, पहला मैकेनिकल और दूसरा नॉन इन्वेसिव ventilator. जो हम आईसीयू और समान हॉस्पिटल में देखते हैं वो ventilator मैकेनिकल ventilator होता है, जो श्वसन नली को एक ट्यूब के माध्यम से जोड़ दिया जाता है और उसमें Oxygen पहुंचाने का काम करता है वो ventilator. आखिर किसी इंसान को ventilator की ज़रूरत क्यों होती है? इसको इस तरह से समझ, किसी भी व्यक्ति का लंग्स यानी फेफड़ा अच्छे तरीके से काम नहीं कर रहा हो, यानी Oxygen को प्यूरिफिकेशन किसी भी तरीके से डैमेज हुए फेफड़े में Oxygen को भेजने से वो अपना काम सही तरीके से नहीं कर रहा है, यानी Oxygen को हम भेज रहे हैं लेकिन वो ब्रेक होकर के अनएक्टिविटीज क्रियाओं को रोक रहा है। तो समझे कि Oxygen हमारे शरीर में जा रहा और खराब फेफड़ा होने के कारण यानी डैमेज फेफड़ा होने से वो Oxygen को प्यूरिफाई नहीं कर पा रहा है, यानी और भी अनदर एक्टिविटीज़ को रोक रहा है। उस स्थिति में ventilator की ज़रूरत होती है। अगर आप ये समझे कि डैमेज फेफड़ा होता कैसे है, तो डैमेज फेफड़ा होने का बहुत ही रीज़न है। पहला, अभी तो सबसे ज़्यादा डैमेज है वो है कोरोना की वजह से, क्योंकि वो श्वसन तंत्र यानी हमारे नाक के माध्यम से जा करके सबसे ज़्यादा इफेक्ट फेफड़े को कर रही है और उसी की वजह से अभी Oxygen की सबसे ज़्यादा डिमांड हो रही है सभी देशों में। तो यूँ समझे कि आप अगर स्मोकिंग करते हैं, अल्कोहल लेते हैं या बहुत सारी ऐसे चीज़ जो पदार्थ हैं जो आप लेते हैं, उससे हमारे फेफड़े को बहुत ही हानि पहुंचती है। फेफड़े को सही तरीके से ना काम करने से यानी फेफड़े डैमेज हो जाने से ही Oxygen की प्रोसेस की प्रक्रिया रुक जाती है, तब हमें उस स्थिति में ventilator की ज़रूरत पड़ती है। इन वजहों से उस तरह के पेशेंट को ventilator पर रखा जाता और Special blade के माध्यम से नाक के जरिए पूरे बॉडी में पाइप को supply किया जाता है और वो पाइप डायरेक्ट सीधा कनेक्ट होता है ventilator से, जिस उस ventilator के द्वारा Oxygen supply किया जाता है उस मरीज तक, ताकि उसे पूर्ति मात्रा में जितने उसे चाहिए अधिक से अधिक Oxygen मिल सके। और उस ventilator का काम यह भी होता है कि कार्बन डाइऑक्साइड जितने भी अंदर हैं उसे बाहर निकाल सके।
दो तरीके के ventilator को दो तरीकों से यूज किया जाता है। पहला, मैकेनिकल ventilator को पाइप के द्वारा मनुष्य के शरीर में फेफड़े तक उन्हें पाइप के द्वारा Oxygen को भेजा जाता है, और दूसरा नॉन इन्वेसिव ventilator को नाक के ऊपर और मुंह को सिर्फ कवर किया जाता है, जिससे Oxygen को प्रति मात्रा में पहुंचाया जा सके। इन दोनों ventilator का काम यह होता है कि Oxygen को शरीर में भेजना और कार्बन डाइऑक्साइड को शरीर से बाहर निकालना, सिर्फ इतना ही काम होता है। और हार्ट बीट को चेक करते रहना कि पल्स हमारा कितना सही मात्रा में मूव कर रहा है या नहीं। आखिर कब से ventilator यूज़ हो रहा है? Ventilator का इतिहास शुरू होता है 1930 यानी 1930 के आसपास के दशक से। उस समय इस ventilator को आयरन लंग्स का नाम दिया गया था। I hope so कि इस 3D animation के द्वारा आप यह समझ चुके होंगे कि ventilator कैसे काम करता है। यदि हमारा दो वीडियो अगर लास्ट का नहीं देखें, कोरोना वायरस कैसे काम करता है हमारे शरीर में और ऑक्सी-, मेडिकल Oxygen कैसे बनाया जाता है, यदि आपने इस दो वीडियो को नहीं देखा है तो हमारे चैनल पर जाकर के इस वीडियो को जरूर देखें। 3D Animation के द्वारा बहुत ही आसान भाषा में आप समझ सकते हैं कि कोरोना वायरस कैसे काम करता है और मेडिकल Oxygen को कैसे बनाया जाता है। लिंक डिस्क्रिप्शन में है या फिर आई बटन में मिल जाएगा आपको। कैसा लगा ये वीडियो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर करके शेयर जरूर करें ताकि हर लोगों को यह पता चल सके कि ventilator कैसे काम करता है। यदि हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।